और कटिहार में ममता को कलंकित करते हुए एक मा ने अपनी ही बेटी का धारदार हतियार से गला रेद कर हत्या कर दी और खुद भी जहर खा लिया मामला मुफसिल थानक्षित्र के चिल्माडा गाउं का है फिलाल आरोपी महिला का इलाज सदर अस्पताल में चल रहा है आरोपी महिला हत्या की वज़ा अपने पती के साथ विवाद बता रही है बता दे पूरा ममला कटिहार का है जहां पर रिष्टे को शर्मसार करने का मामला सामने आया है जहां मा ने अपनी ही बीटी की गला रेद कर हत्या कर दी हत्या की पीछे की वज़ा पती से विवाद बता रहा है और इस पर जादा जानकरे के लिए हमारे साथ कटियार से समवाद आता है सुमन जुड़ चुके है। सुमन विवाद बताया जा रहा है इस पूरी घटना के पीछे की वजा को लेकिन ममता को शर्मसार करने का मामला सामने आया है। उस मासूम की क्या गल्ती थी, पुलिस को क्या कुछ कहना है और कारवाई क्या कुछ आगे बढ़ी है इसमें। तो लोगों ने इस पर करा, दुख अतराज किया है, जहांकि एक माँ ने अपनी बेटी का गला रेज कर हस्या कर दिया है, यह आरूप उनके मात लगा है, पुलिस पूरे मामले को लेकर जाच कर रही है, जाच के बाद ही यह खुलाता हो पाएगा, आखिर पूरा मामला ने महीला के पती को गिरफ्त मिलिया है, क्या उससे पूस्ताच की जारी क्यूंकि इसके पीछे की वज़ा पती से विवाद को बताया जारा है, तो क्या पती को गिरफ्तार किया गया है, पुलिस ने किया है? पूरे मामले की जास कर रहा है, जास के बाद बहीं खुलाता होगा और मीडिया को इसके बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी। कै तक बढ़ने हो डित्कel ओे सके बाराह है, झास कर दोरी जास के ख be động कर सक दोरी जानकारी है, जास की нравится है, जास कर जानकारी जामले के बारे में तärकाएगी।